Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपको अच्छी फिटिंग की princess Cut kurti बनाना बताऊंगी। तो इसके लिए हमने ढाई मीटर कपड़ा लिया है और इस कपड़े की विड्थ है 44 इंच। ये इसकी लंबाई है और ये इसकी चौड़ाई है। तो लंबाई में हमने इसको डबल फोल्ड करके रखा है, यहाँ पर फोल्ड साइड है। अभी हम इसको चौड़ाई में फोल्ड कर लेंगे। तो इस तरह से हमने कपड़े को फोर फोल्ड कर लिया है। यहाँ पर ये फोर लेयर्स है, ओपन साइड है और यहाँ पर फोल्डेड वाली साइड है। यहाँ पर फोल्ड साइड है और यहाँ पर इसकी ओपन साइड है। तो ये जो फोल्डेड वाली साइड है यहीं से हम शोल्डर के लिए मार्क करेंगे। तो शोल्डर मैं ले रही हूँ सिक्स पॉइंट फाइव इंच। यहीं से आर्मोल लेंगे सिक्स पॉइंट फाइव इंच। इन दोनों पॉइंट्स को स्ट्रेट लाइन से जोड़ना है। अब यहाँ पर हमें चेस्ट का fourth part plus two inch margin लेना है। तो यहाँ पर ट्वेल्व इंच है, लेकिन वन इंच हम एक्स्ट्रा लेंगे क्योंकि हम प्रिंसेस लाइन मार्क करके कट करने वाले हैं। इसके लिए एक इंच एक्स्ट्रा लेना है, तो थर्टीन इंच हम लेंगे चेस्ट साइज़। उसके बाद कमर की लेंथ लेंगे फोर्टीन इंच और हिप की लेंथ लेंगे ट्वेंटी वन इंच। अब जहाँ पर कमर लेंथ का निशान लगाया है वहाँ पर कमर का फोर्थ पार्ट लेना है, प्लस उसमें टू इंच मार्जिन ऐड करना है। तो यहाँ पर आ रहा है टेन इंच, प्लस यहाँ पर भी हम वन इंच एक्स्ट्रा लेंगे। उसके बाद जहाँ पर हिप लेंथ का निशान लगाया है वहाँ पर हिप का fourth part plus two inch margin लेना है, प्लस यहाँ पे भी हम एक इंच एक्स्ट्रा लेंगे। तो मैं ले रही हूँ थर्टीन इंच। इन तीनों पॉइंट्स को जोड़ेंगे। उसके बाद इसको हमें ए लाइन शेप में जोड़ना है। अभी देखिए लेंथ आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। तो यहाँ पर लेंथ मैं ले रही हूँ फोर्टी सेवन इंच। फोर्टी सेवन पे मार्क करेंगे और स्ट्रेट लाइन बना के एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देंगे। उसके बाद इसको ए लाइन शेप में जोड़ेंगे।
नीचे से तीन इंच पे मार्क करेंगे और इस तरह से कर्व शेप देंगे, इससे साइड से कोने नहीं निकलेंगे। अभी आर्मोल ड्रॉ करेंगे तो इस लाइन का हाफ लेंगे और यहाँ से बैक का आर्मोल ड्रॉ करेंगे और हाफ इंच अंदर से फ्रंट का आर्मोल भी ड्रॉ करेंगे। तो लाइन के अंदर से लेंगे थोड़ा सा। अभी हम नेक की मार्किंग करेंगे तो नेक विड्थ लेंगे थ्री इंच और नेक डेप्थ लेंगे सिक्स इंच फ्रंट के लिए और बैक के लिए हम लेंगे फोर इंच। उसके बाद हम राउंड शेप देंगे। अभी कटिंग करेंगे, सबसे पहले बैक नेक और बैक आर्मोल कट करेंगे। तो इस तरह से हमने कटिंग कर ली है। अभी ये जो बचा हुआ कपड़ा है इसमें से हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे। इसको अभी हम साइड में रख लेंगे। अभी हमें इसको ओपन करना है और इसमें से बैक पार्ट को साइड में रख देना है और फ्रंट पार्ट को फिर से फोल्ड कर लेना है। और फ्रंट नेक और फ्रंट आर्मोल की कटिंग कर लेनी है। तो इस तरह से हमने कटिंग कर ली है। तो अभी हमें इसमें प्रिंसेस लाइन ड्रॉ करनी है फ्रंट पार्ट में। सबसे पहले हम शोल्डर से बस्ट पॉइंट के लिए निशान लगाएंगे। तो यहाँ पर ये लार्ज साइज़ की kurti है तो यहाँ पर बस्ट पॉइंट आ रहा है टेन इंच। अब यहाँ से डिस्टेंस लेंगे साढ़े तीन इंच। हेवी साइज़ के लिए आपको एक्सेल डबल एक्सेल साइज़ के लिए आपको फोर इंच लेना है।
उसके बाद इसके सेंटर पर हम निशान लगा लेंगे बराबर और इस तरह से इसको कर्व शेप में जोड़ेंगे। उसके बाद ये जो कमर लेंथ का निशान है, यहाँ तक हमें स्ट्रेट रखना है इसको। अभी बॉटम में निशान लगाएंगे तो बॉटम में नाइन या टेन इंच पे निशान लगा लेना है। उसके बाद इसको यहाँ पे जोड़ देना है। तो हमने प्रिंसेस लाइन ड्रॉ कर दी है। अभी हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो इस तरह से हमने कटिंग कर ली है। अभी हमें इन कलियों को अटैच कर लेना है। तो हम इसको इसके ऊपर उल्टा रख लेंगे और स्टिच कर लेंगे। इसी तरह से दूसरे पार्ट को भी स्टिच करेंगे। तो यहाँ पर हमने प्रिंसेस लाइन मार्क करके कट करके वापस अटैच करेंगे। इससे फिटिंग अच्छी आती है, इसीलिए हम इसको कट करके अटैच करेंगे। अभी हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे तो जो बचा हुआ कपड़ा था उसको हमें लेना है। यहाँ पर फोल्डेड वाली साइड है वो हम अपनी तरफ रखेंगे। इस तरह से ये फोर फोल्ड में है, ये फोल्ड साइड है। सबसे पहले स्लीव्स की लेंथ लेंगे ट्वेल्व इंच। स्लीव्स बॉटम लेंगे यहाँ पर सेवन इंच आ रहा है। अब यहाँ पर हम इसकी विड्थ लेंगे स्लीव्स की टेन इंच। उसके बाद नीचे हम तीन इंच पे मार्क करके इस तरह से कर्व शेप दे देंगे। उसके बाद इसको यहाँ पे जोड़ेंगे। अगर आपका फैब्रिक कम पड़ रहा है तो आप यहाँ पे जॉइंट भी लगा सकते हैं। अभी हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे। तो हमने स्लीव्स की कटिंग कर ली है। अभी इसको ओपन करके रखेंगे। दो स्लीव्स है ये, दोनों की सीधी साइड अंदर की तरफ रखनी है या फिर उल्टी साइड अंदर की तरफ रखनी है।
उसके बाद ही हमें फ्रंट का आर्महोल ड्रॉ करना है और इसकी कटिंग कर लेनी है। इसके सेंटर पर हमें कट लगा लेंगे। तो देखिए हमने यहाँ पर दोनों पार्ट्स को स्टिच कर लिया है। अभी हम नेक लाइन बनाएंगे। तो इसके लिए हम सबसे पहले इसको बीच से फोल्ड करके रखेंगे। अभी ये हमने एक फैब्रिक का पीस लिया है, इसको फोल्ड करना है और इसके नीचे रख लेना है। फोल्ड साइड के ऊपर हमें फोल्ड साइड ही रखनी है। उसके बाद नेक के शेप में हम मार्किंग कर लेंगे और इसकी कटिंग कर लेंगे। अब यहाँ से डेढ़ इंच का मार्जिन रखना है और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेना है। इस तरह से ये हमने पट्टी कट कर ली है। अभी फ्रंट पार्ट को ओपन करके सीधा रखना है। इसके ऊपर पट्टी को हमें उल्टा रख देना है और पाव इंच के डिस्टेंस से सिलाई लगा देनी है। तो हमने यहाँ पर सिलाई लगा दी है। अभी यहाँ पर हम छोटे-छोटे कट्स लगा लेंगे। उसके बाद इसको अंदर की तरफ फोल्ड करके फ्रंट नेक बनाएंगे। तो हमने फ्रंट नेक बना लिया है। अभी हम बैक नेक बनाएंगे। तो इसके लिए हमने नेक के शेप की स्ट्रिप ली है। इसे इसके ऊपर रख के स्टिच करेंगे और अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे। इस तरह से हमने बैक नेक भी बना लिया है। अभी फ्रंट का पार्ट हम इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और शोल्डर्स अटैच करेंगे। शोल्डर्स अटैच करने के बाद हम स्लीव्स को अटैच करेंगे। स्लीव्स को शोल्डर के ऊपर उल्टा रखना है और इसे स्टिच कर लेना है। इसी तरह से बॉटम को डबल फोल्ड कर देना है। तो हमने दोनों स्लीव्स को स्टिच कर लिया है।
उसके बाद यहाँ पर फ्रंट पार्ट में हमने प्रिंसेस लाइन मार्क करके कट करके अटैच की है। तो यहाँ पर फ्रंट पार्ट साइड से थोड़ा कम है तो बैक पार्ट को भी हमें कम कर लेना है और तो दोनों पार्ट्स हमारे बराबर हो जाएंगे और दोनों साइड से फिटिंग करेंगे और बॉटम को डबल फोल्ड कर देंगे। तो इस तरह से ये हमारी flared princess cut kurti ready हो गई है।